नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज की इस वीडियो में हम कक्षा 12 जो NCERT की पाठ्यपुस्तक है उसके 12वें चैप्टर का एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर चलेंगे। देखिए, जो 12वां चैप्टर है वो है परमाणु, और इस चैप्टर में हमने अब तक परमाणु क्या है, परमाणु के विभिन्न मॉडलों में थॉमसन मॉडल, इसके पश्चात हमने रदरफोर्ड का परमाणु मॉडल, और उसके बाद में हमने देखा है नील्स बोर का परमाणु मॉडल। और अब हम देख रहे हैं जो नील्स बोर है उसके परमाणु मॉडल के कुछ अनुप्रयोग। उसमें आपने पहला अनुप्रयोग कि जो इलेक्ट्रॉन है उसकी कक्षीय त्रिज्या का व्यंजक लास्ट वीडियो में, लास्ट टॉपिक में आपने देख लिया। आज के इस वीडियो में आप क्या देखने वाले हैं, बोर मॉडल का दूसरा अनुप्रयोग, जिसमें हम देखेंगे इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग। अर्थात इलेक्ट्रॉन जब किसी कक्षा में चक्कर लगा रहा है तो उसका वेग कितना है, उसके वेग का सूत्र क्या होगा, उसका व्यंजक बोर मॉडल से, बोर की परिकल्पनाओं से यहां पर हम फाइंड आउट करने वाले हैं। विद्यार्थियों, यदि आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको आगे की वीडियोज की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हम आपको बता दें कि हम आपको NCERT के पाठ्यक्रम के अकॉर्डिंग कक्षा 11 और कक्षा 12 के सभी टॉपिक्स के YouTube videos आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। साथ में हम आपको हस्तलिखित नोट्स भी उपलब्ध करवा रहे हैं। तो हस्तलिखित नोट्स प्राप्त करने के लिए हम आपको एक हमारे YouTube channel के व्हाट्सएप नंबर देंगे, जिससे आप व्हाट्सएप करके हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं, जिसके लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखते रहिए। व्हाट्सएप नंबर दिए जाएंगे इस वीडियो में ही, जिससे आप हस्तलिखित नोट्स प्राप्त कर सकते हैं। अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हमें ज्ञात करना है इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, और वो भी बोर मॉडल का प्रयोग करते हुए, बोर की परिकल्पनाओं का प्रयोग करते हुए। मैं यहां पर आप लोगों के सामने सर्वप्रथम पुट करूंगा बोर की पहली परिकल्पना, और वो भी किसी एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन के लिए। तो देखिए क्या होती है, हम जानते हैं, पहले ही पढ़ चुके हैं बोर की परिकल्पनाएं। हम जानते हैं, हम जानते हैं बोर की प्रथम परिकल्पना, बोर की प्रथम परिकल्पना, और जो बोर की प्रथम परिकल्पना हम देख रहे हैं वो हम लागू करेंगे एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन के लिए। एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे, एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन के लिए कि कोई इलेक्ट्रॉन है जो कि एनवी कक्षा के अंदर चक्कर लगा रहा है। तो देखिए बोर की जो पहली परिकल्पना है वो ये कहती है कि जब इलेक्ट्रॉन किसी निश्चित कक्षा में चक्कर लगाता है, अविकिरणी वाली कक्षा में चक्कर लगाता है, तो उन इलेक्ट्रॉनों को आवश्यक अभिकेंद्रीय बल इलेक्ट्रॉन तथा नाभिक के मध्य लगने वाले वैद्युत आकर्षण बल से प्राप्त होता है। तो दोनों जो वैद्युत बल और जो अभिकेंद्रीय बल है उनको इक्वल हम यहां पर पुट कर देते हैं। तो देखिए क्या मिलेगा हमें, M V square upon R ये बराबर होता है one upon four pi epsilon naught Z E square upon R square के। देखिए ये हमने लिखा है बोर की परिकल्पना से, और बोर की परिकल्पना ये कहती है कि जो अभिकेंद्रीय बल है, ये अभिकेंद्रीय बल है, ये इलेक्ट्रॉन ई और नाभिक के मध्य लगने वाले विद्युत आकर्षण बल से प्राप्त होता है। अब मैं यहां पर लिखूंगा एनवी कक्षा के लिए, एनवी कक्षा के अंदर जो इलेक्ट्रॉन का वेग है उसको मैं लिख देता हूं वीएन से, और एनवी कक्षा की त्रिज्या को हम लिख देते हैं आर एन से। Then हमें क्या मिल जाएगा, देखिए ये जो आर एन है वो है एनवी कक्षा की त्रिज्या, एनवी कक्षा की त्रिज्या, और जो वीएन है वो है एनवी कक्षा में, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग, एनवी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग। क्लियर। अब देखिए ये आ चुकी है हमारे पास में पहली परिकल्पना। अब देखिए बोर की द्वितीय परिकल्पना से, बोर की द्वितीय परिकल्पना से, बोर की जो दूसरी परिकल्पना है उससे हम क्या पुट कर देंगे। बोर ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर केवल उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाते हैं जिनमें उनका कोणीय संवेग h अपॉन टू पाई के पूर्ण गुणज के रूप में हो। अर्थात जो कोणीय संवेग होता है वो h अपॉन टू पाई के पूर्ण गुणज के रूप में विद्यमान होता है। तो देखिए इसे हम किस तरीके से लिख सकते हैं, जो कोणीय संवेग है L, जो कि बराबर होता है एम वी आर बराबर होता है N H upon two pi के। और एनवी कक्षा के लिए हम इसके सबस्क्रिप्ट में क्या लगा देंगे, वी एन और आर एन लगा देंगे। इसे मैं देता हूं इक्वेशन नंबर दो। विद्यार्थियों ये जो इक्वेशन नंबर एक और दो है वो हमने बोर की पहली और दूसरी परिकल्पना से लिखी है। यदि ये आपको समझ में आ गया तो ये टॉपिक भी आ जाएगा, आराम से इजी तरीके से आ जाएगा। कैसे? समीकरण एक को हम अब समीकरण दो से डिवाइड करने वाले हैं तो हमें कक्षीय वेग वीएन का मान प्राप्त हो जाएगा। देखिए समीकरण एक में समीकरण दो का भाग लगाने पर, समीकरण एक भाग दो से एक के अंदर यदि हम दो का भाग लगा दे तो क्या मिलेगा, M V N square upon R N upon M V N R N बराबर होगा one upon four pi epsilon naught Z E square upon R N square upon N H upon two pi. अब देखिए जो राशियां कट पीट रही है उसे हम काट पीट देते हैं। यहां से एक एम से एक एम कैंसिल हो गया, एक वी एन से एक वी एन कैंसिल हो गया, इधर बट्टे में आ गया आर एन स्क्वायर जो कि इस आर एन स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा। तो इधर क्या बचेगा, देखिए हमें क्या मिलेगा, यहां से बोर्ड पर एक बार गौर करेंगे, फोकस कीजिए इस पर। ये जो एम है इस एम से ये एम कट जाएगा, इस वी एन से एक वी एन कट जाएगा, तो यहां पर एक तो रह गया वी एन, एक क्या रह गया है, वी एन रह गया है। ये आर एन इधर नीचे आएगा तो आर एन स्क्वायर, ये आर एन स्क्वायर इधर नीचे आएगा तो इस आर एन स्क्वायर से ये आर एन स्क्वायर क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, कट जाएगा। तो इधर तो इस वाले पद में तो वी एन ही बचने वाला है। बराबर में क्या राशि शेष रहेगी, देखिए one upon four pi epsilon naught नीचे आ जाएगा, टू पाई ऊपर चला जाएगा, तो उसमें से पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, टू से एक टू भी कैंसिल हो जाएगा, तो यहां पर हमें क्या मिल रहा है, टू बच गया है, पाई कैंसिल हो चुका है, एक बट्टे में एप्सिलॉन not शेष रह गया है, आर एन स्क्वायर कैंसिल हो गया है, यहां से जेड ई स्क्वायर, ये हमारे पास में क्या है, जेड ई स्क्वायर और एन एच यहां पर नीचे बट्टे में पड़ाई है, ये आ चुका है विद्यार्थियों। V N equal to Z E square upon two epsilon naught N H हमें प्राप्त हो चुका है। देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, E square E square upon two epsilon naught H के रूप में पुट कर सकते हैं। इसे हम जेड इंटू एन, इसको हमने बट्टे सॉरी मल्टीपल के रूप में लिख दिया, सिस्टमेटिक ढंग से हमने पुट कर दिया है। अब आप यहां पर देखेंगे इस वाली जो राशि है इसको मैं V zero से पुट कर दूं, जो कि ई स्क्वायर अपॉन में टू एप्सिलॉन नॉट एच के इक्वल है, तो ये हमारे पास में क्या आ जाएगी, एक पॉइंट छह गुणा दस की घात माइनस उन्नीस का स्क्वायर अपॉन दो गुणा एप्सिलॉन नॉट जो कि आठ पॉइंट आठ पाँच चार गुणा दस की घात माइनस बारह, एच यहां पर है छह पॉइंट छह दो गुणा दस की घात माइनस चौंतीस, दस की घात माइनस चौंतीस है। तो V zero बराबर जब हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह मीटर प्रति सेकंड प्राप्त होने वाला है। जब इसकी गणना करेंगे आप आराम से कर सकते हैं, यही वैल्यू प्राप्त होने वाली है। तो देखिए एनवी कक्षा में, एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे, चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का, इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, एनवी कक्षा में चक्कर लगाने वाले इलेक्ट्रॉन का जो कक्षीय वेग है वो क्या होगा, वीएन बराबर, वीएन बराबर V zero into में है जेड बाई एन, इसे आप दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह इंटू में v by N metre प्रति सेकंड पुट कर सकते हैं। तो ये आ गया है एक फॉर्मूला, सूत्र, जो हमें बता रहा है कि एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का जो कक्षीय वेग है वो कितना होगा। सॉरी, यहां पर आएगा Z by N, Z by N, उधर से देखिए जेड बाई एन है तो जेड बाई एन ही इधर पुट करना है। इधर भी देखो हमने जेड बाई एन ही रखा है। क्लियर? तो ये आ चुका है किसी परमाणु में एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग का सूत्र, फॉर्मूला। अब हम यहां पर ज्ञात करेंगे हाइड्रोजन परमाणु के लिए अलग-अलग कक्षाओं में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, ठीक है, और उनका हम रेशियो भी यहां पर फाइंड आउट करने वाले हैं। लास्ट फॉर्मूले का, लास्ट सूत्र का प्रयोग करते हुए ये सब कुछ हम फाइंड आउट करेंगे। एक बार इस लास्ट फॉर्मूले को आप ध्यान में रखिए। अब हम विभिन्न कक्षाओं में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग देखेंगे। हमारे पास में एनवी कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन का जो कक्षीय वेग है वो आ चुका है। एनवी कक्षा में वेग V zero into में जेड बाई एन, इस जो we zero है इसकी वैल्यू हमने देखी दो पॉइंट एक गुणा इसकी घात छः, ये फॉर्मूला आ चुका है। अब हम हाइड्रोजन परमाणु के लिए देखेंगे तो हाइड्रोजन परमाणु के लिए जेड बराबर कितना हो जाएगा, हाइड्रोजन परमाणु के लिए, हाइड्रोजन परमाणु के लिए Z बराबर एक होता है और पहली कक्षा में परमाणु में पहली कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, पहली कक्षा में जो वेग है वो क्या होगा? तो पहली कक्षा के लिए हम n बराबर एक पुट कर देंगे, इसमें n बराबर एक रख दीजिए, z बराबर एक रख दीजिए, तो v1 बराबर कितना आ चुका है? दो पॉइंट एक गुणा दो पॉइंट एक गुणा इसकी घात छह मीटर प्रति सेकंड प्राप्त हो चुका है। क्लियर? इसी प्रकार से हम देखेंगे परमाणु की दूसरी कक्षा। इस परमाणु की दूसरी कक्षा का मतलब है कि नाभिक के चारों ओर चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन की दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का जो कक्षीय वेग है वो क्या होगा? का कक्षीय वेग। अब की बार हम n बराबर दो पुट कर देंगे क्योंकि अब की बार हम दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग देख रहे हैं। ये हमारे पास में सूत्र है, इसमें हम n बराबर दो पुट कर देंगे, z बराबर एक पुट कर देंगे। देन हमें क्या मिलेगा? V2 बराबर दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह इंटू में एक बट्टा दो। तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूं, दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह इंटू में एक बट्टा दो, सेम टू सेम ही रहने दिया। क्लियर? इसी प्रकार से आप देखेंगे परमाणु की तीसरी कक्षा, तीसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग। तो तीसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का जो कक्षीय वेग है वो क्या होगा? N बराबर तीन होगा। V3 बराबर क्या आ जाएगा? दो पॉइंट एक गुणा इसकी घात छह इंटू में एक बट्टा तीन। इसी प्रकार से हम आगे बढ़ते हैं, इस में परमाणु की चौथी कक्षा और अंतिम कक्षा यहां पर देखेंगे। वैसे ये अंतिम कक्षा है नहीं, बट हम यहां पर चार कक्षा ही देखने वाले हैं। तो चौथी, चौथी कक्षा में चौथी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग, इसमें हम n बराबर चार पुट कर देंगे। V4 बराबर हमें क्या मिल जाएगा, दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह इंटू में एक बट्टा चार। क्लियर? तो यहां से आप देखेंगे हमारे पास में पहली कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग आ चुका है, दूसरी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग आ चुका है, तीसरी कक्षा में आ चुका है, चौथी कक्षा में इलेक्ट्रॉन का वेग आ चुका है, और इनका जो रेशियो है सभी में से दो पॉइंट एक गुणा दस की घात छह तो कैंसिल हो जाएगा, यहां पर रह जाएगा एक, यहां पर रह गया एक, दूसरे पद में रह गया एक बट्टा दो, तीसरे में रह गया एक बट्टा तीन, एक बट्टा चार। इसका मतलब ये हुआ है कि जैसे जैसे कक्षाएं बढ़ रही है इलेक्ट्रॉन का वेग घटता जाएगा, इलेक्ट्रॉन का वेग कम होता चला जाएगा, जबकि त्रिज्याएं बढ़ रही है और वेग घट रहा है। तो विद्यार्थियों ये था आज का हमारा वीडियो जिसमें हमने देखा इलेक्ट्रॉन का कक्षीय वेग कि नाभिक के चारों ओर किसी निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन के लिए जो कक्षीय वेग का फॉर्मूला है वो हमने इस वीडियो में देखा। आज के इस वीडियो में इतना ही। अगला जो हमारा वीडियो होगा वो हो किसी इलेक्ट्रॉन, किसी परमाणु के अंदर किसी निश्चित कक्षा में चक्कर लगा रहे इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा का सूत्र, ऊर्जा का व्यंजक। आज के इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद दोस्तों।